सालों साल तक चलने वाला आम के अचार की ऐसी रेसिपी मैं शेयर करने जा रही हूँ। इसे जब बनाएंगे तो इसमें नानी, दादी और माँ के हाथों वाला स्वाद आएगा और सबसे ज़रूरी बात कि झटपट से ये अचार आपका बन करके तैयार भी हो जाएगा कम समय में, और आप दो साल तीन साल भी इसे स्टोर करके रखेंगे तो ये ख़राब भी नहीं होंगे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं दोस्तों। इसके लिए हमें एक बाउल में पानी लेना है और कच्ची अमिया लेनी है, मतलब कि Raw Mango, और इसे हमें पहले अच्छी तरह से वॉश कर लेना है। तो मैं आज आम का अचार छिलके के साथ ही बनाने वाली हूँ, तो आम को अच्छी तरह से वॉश करके लेना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद हमें इसे सुखा कर भी लेना है, मतलब कि इसके धोने के बाद इसे सूखे कपड़े से पोंछना भी है। तो चलिए मैं यहाँ पे आम को अच्छी तरह से धो ली हूँ। उसके बाद सूखे कपड़े से मैं इसे पोंछ लूँगी। आप ज़्यादा मात्रा में चाहें तो बना करके इस अचार को स्टोर करके रख सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास दो आम ही थी तो मैं इसी से इस अचार को बना ली हूँ। तो मैंने सोचा कि चलो आप सभी के साथ इस रेसिपी को भी शेयर कर दूँ, तो इसीलिए मैं यहाँ पे आमी को अच्छी तरह से वॉश करने के बाद पोंछ ली हूँ। अब हमें यहाँ पे इसके बैक पार्ट को कट करना है। मेरी मम्मी इसी तरह से आम का अचार बनाती है और बहुत ही ज़्यादा वो टेस्टी भी बनता है। तो आप लोग भी मेरी इस मम्मी के तर-, बताए हुए तरीके से ज़रूर आम का अचार बनाइएगा। पर आम का अचार बनाने के लिए बिल्कुल अच्छे आम का इस्तेमाल कीजिएगा, मतलब कि ख़राब आम का हमें इस्तेमाल नहीं करना है। तो मेरी जो ये आम है ना, थोड़ी पकी हुई है। पकी हुई का मतलब कि इसकी गुठली हार्ड हो चुकी है, तो ये मेरे नाइफ से नहीं कट रही है। और ये देखिए थोड़े से इसमें चोट भी लगे हुए हैं, मतलब कि कई बार ऐसा होता है ना कि आमी जब ऊपर से नीचे गिरते हैं ना तो उसे चोट लग जाती है, तो उसमें दाग हो जाते हैं। तो उस दाग वाले आम का हमें इस्तेमाल नहीं करना है। तो अगर आपके पास साधन हो तो गुठली के साथ भी आप इसे कट कर सकते हैं, बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करें या फिर छोटे टुकड़ों में कट करें। पर मैं यहाँ पे आमी को छोटे टुकड़ों में ही कट कर रही हूँ, क्योंकि जब अचार खाना होता है ना तो बस छोटा टुकड़ा उठाइए और खा लीजिए। बहुत ज़्यादा बड़ा टुकड़ा जो होता है ना तो उसे तोड़ तोड़ कर खाना पड़ता है, इसीलिए मैं इसे छोटे साइज़ में कट कर रही हूँ। आप चाहें तो बड़े टुकड़ों में भी और गुठली के साथ भी कट कर सकते हैं। तो इसमें जो दाग वाले हिस्से थे ना उसे हमें हटा देना है, उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अब आम की गुठली और ये जो थोड़े बहुत दाग वाले हिस्से निकले हैं ना तो उसे हमें फेंकना नहीं है। आप उससे आम पन्ना बना सकते हैं या फिर दाल में आम की इस गुठली का इस्तेमाल करें। जब भी आप दाल पकाएं तो उसमें इस आम की गुठली को डाल दें, इससे आपकी दाल जो है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। तो इस तरह से इस गुठली को मैं फेंकूंगी नहीं, मैं इसे रख लूँगी, बाद में दाल वगैरह में इस्तेमाल कर लूँगी। तो चलिए फ़िलहाल सारे आम को मैं यहाँ पे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर ले रही हूँ। देखिए कुछ इस तरह से।
तो चलिए आप लोग भी मेरे इस खास तरीके से आम का अचार ज़रूर बना करके देखिएगा फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है, इसे थोड़ा सा पंखे के नीचे रख देना है ताकि इस आमी का जो मॉइस्चर है ना, इसमें थोड़ी बहुत जो नमी होगी वो निकल जाएगी। अगर धूप आ रहा है तो धूप में भी आप पाँच मिनट के लिए रख दें। मैं उसे पंखे के नीचे फैलाकर पाँच मिनट के लिए रखने जा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे एक पैन में एक चम्मच ले ली हूँ जीरा। उसके बाद हमें यहाँ पे लेना है डेढ़ चम्मच धनिया। तो साबुत धनिया का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ। उसके बाद हमें यहाँ पे ले लेना है सौंफ। तो एक चम्मच मैं यहाँ पे सौंफ ले ले रही हूँ। तो स्मॉल टीस्पून से मैंने सभी चीज़ों का मेज़रमेंट किया है। छोटे चम्मच से ही मैं यहाँ पे मसाले ले रही हूँ। बहुत ज़्यादा मसाले हमें लेने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैंने हाफ़ के जी ही आम का इस्तेमाल किया है। और बस इसमें हल्की सी खुशबू आ जाए, इसी स्टेज तक हमें भुनना है लो फ्लेम पे। उसके बाद थोड़े से हरी इलायची मतलब कि तीन से चार हरी इलायची, तीन से चार लौंग और छोटी सी मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है। एक चम्मच हमें यहाँ पे सरसों के दाने लेने हैं, Mustard seeds. इन सभी चीज़ों को लो फ्लेम पे हमें बस मॉइस्चर ख़त्म होने तक ही भुनना है, बहुत ज़्यादा इस मसाले को हमें पकाना नहीं है। अब इसी स्टेज पे हमें डालना है इसमें मेथी। जैसे ही मसालों में से अच्छी सी खुशबू आने लगे ना, तो सबसे लास्ट में हाफ टी स्पून हमें यहाँ पे मेथी ऐड करना है। अब हमें इन सभी चीज़ों को भून लेना है, गैस को ऑफ करना है और इसे एक प्लेट में निकाल लेना है ताकि मसाले हमारे जले नहीं। जैसे ही ये ठंडा हो जाएगा ना, तो फिर हमें इसे ग्राइंड करना है। तो ग्राइंड करना है फ्रेंड्स, मतलब कि दरदरा रखना है। पल्स मोड पे रुक रुक कर ग्राइंड कीजिएगा, बहुत ज़्यादा फाइन हमें इसका पाउडर नहीं बनाना है। फ्रेंड्स मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आज के ये अचार बनाने का मेथड आप सभी को अच्छा लगेगा ना, तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। चलिए दरदरा सा पाउडर रेडी है, अब इसे साइड में रखते हैं, नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। तो अब हमें यहाँ पे गैस की तरफ चलना है, उसमें एक पैन रख देना है गैस पे और एक कप हमें यहाँ पे तेल डालना है, वो भी सरसों का तेल। उसके बाद आधा चम्मच हमें यहाँ पे हींग का इस्तेमाल करना है और दो चम्मच हमें यहाँ पे कसूरी लाल मिर्च लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल देना है मैंगो को। तो पंखे के नीचे से मैंने आम को उठा लाया और उसके बाद इस कढ़ाई में मैंने डाल दिया है। लो फ्लेम पे हमें इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमें यहाँ पे आमी को पकाना नहीं है, बस फटाफट से गैस को ऑफ कर देंगे और इस सभी चीज़ों को तेल के साथ मिक्स करने के बाद हमें यहाँ पे ग्राइंड किए हुए अचार का मसाला डालना है, जो पाउडर अभी हमने रेडी किया था। तो आप चाहें तो पूरा पाउडर ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये परफेक्ट है हाफ के जी आमी के लिए। पर मैं यहाँ पे तीन चम्मच ही यहाँ पे मसाले का पाउडर ऐड कर रही हूँ। थोड़े से मसाले का पाउडर मैंने रख लिया है, उसका इस्तेमाल मैं आगे दूसरी रेसिपी में करूँगी। तो चलिए अब मैं इसे गैस को ऑन कर दी हूँ। बिल्कुल लो फ्लेम पे इसे मिक्स करना है और एक मिनट के लिए बस हमें एक से डेढ़ मिनट के लिए ही पकाना है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स। चलिए अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। अब हमें यहाँ पे एक चम्मच डालना है हल्दी का पाउडर। उसके बाद इसमें जाएगा नमक। तो नमक हमें यहाँ पे दो चम्मच लेना है। कच्ची आमी का अचार हो या फिर किसी भी चीज़ का अचार आप बना रहे हो तो नमक की मात्रा कम मत लीजिएगा। कम नमक डालने से भी अचार ख़राब हो जाते हैं। तो इसमें मैंने दो चम्मच डाल लिया है नमक। अब मैं इसे अच्छी तरह से कर ली हूँ मिक्स। उसके बाद मैंने कर दिया है गैस को ऑफ। तो चलिए मैं इसे गैस को ऑफ कर दी हूँ। रुकिए फ्रेंड्स, वीडियो को यहीं पे छोड़कर मत जाइएगा, अभी अचार तैयार नहीं हुआ है, अभी इसमें कुछ और भी चीज़ें डालनी बची हुई है। तो चलिए अब मैं इसे उतार ली हूँ। जैसे ही ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा ना, मतलब कि तेल जो है थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ये आमी नॉर्मल हो जाएगी, तो उसके बाद हाफ टी स्पून अजवाइन और kalonji को डालेंगे। तो अजवाइन और kalonji को मैंने भून करके नहीं लिया है। उसके बाद यहाँ पे हाफ टी स्पून हमें काला नमक डालना है। काला नमक ज़रूर डालिएगा अचार में, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी अचार लगता है खाने में। अब हमें यहाँ पे एक और ख़ास चीज़ डालनी है, तो मैं यहाँ पे एक चम्मच वाइट वाला सिरका ले ली हूँ, विनेगर। इससे ये अचार जो है ना आपका ख़राब भी नहीं होगा। अगर आपके यहाँ धूप नहीं भी आती होगी ना तो आप इस अचार को दो साल तीन साल तक भी स्टोर करके रख सकते हैं, पर यहाँ पे white vinegar का ज़रूर इस्तेमाल कीजिएगा। अब हमें इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अगर धूप आ रहा है तो धूप में रख दीजिए दो से तीन दिन, नहीं आ रहा है तो कोई बात नहीं, अभी का मौसम तो ऐसा है कि इसे ऊपर से आप इसके ऊपर से छन्नी डाल दीजिए और इसी तरह से इसी पैन में छोड़ दीजिए पंखे के नीचे एक से दो दिन के लिए। थोड़े थोड़े देर पे आप इसे एक दो बार मिक्स कर दीजिएगा। उसके बाद आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर करके रख सकते हैं, मतलब कि कांच की जार में रखिएगा। और ये अचार को आप दो साल तीन साल तक के लिए भी स्टोर करके रख सकते हैं, ख़राब भी नहीं होगी। तो ज़्यादा मात्रा में फटाफट से आम ही ले आइए फ्रेंड्स, और मेरे इस खास तरीके से इस अचार को ज़रूर बनाइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।